वेल्कम टू इंग्लिश बाबा चैनल क्लास 12 इंग्लिश फ्लैमिंगो बुक से चैप्टर है लॉस स्प्रिंग आज हम करेंगे उसके क्वेश्चन आंसर तो चल्दी से वीडियो को लाइक कर दो आई होप आपने वीडियो लाइक कर दिया और अगर अभी तक मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चल्दी से सब्सक्राइब कर दो क्वेश्चन नमबर वन है वाट इस साहिब लुकिंग फॉर इंदा गार्बेज डम जो साहिब है वो कूड़े करकट के धेर में क्या ढूंड रहा है वह कहां पर है और वह कहां पर है और कहां से आए चिल्ट्रन आपको यह क्वेश्चन समझाने के लिए मैंने इमेज का य कैसी चीज मिल जाए जिससे मतलब उनको पांसदुस रुपे बन जाए तो हमें यही आंसोर लिखना है साहिब इस लुकिंग फॉर कॉइंड रूपी नोट इन दा गार्बेज ठीक है उसने पूछा था वो क्या ढूंड रहा है गार्बेज में या तो वो कोई सिक्का मिल ज ओफर फॉर दा चिल्डर नॉट वेरिंग फॉट रहा है और जो है क्या एक्स्प्लीनेशन देती है कि यह कूड़ा बीनने वाले बच्चे अगर आपको यहां पर भी दिखाई दे रहा तो यह अपने पैरों में चपले नहीं पहनते हैं क्यों तो चिल्डर इसका आंसर में मैंने इमेजिस के थ्रू दिया है पहले आपको एक्चुली इनके यहां यह ट्रेडिशन है कि अगर हम चपल ना पहने तो लोगों की हमें सिंपती मिलेगी लोग हमें पांच-दस रुपए दे सकते हैं ऐसा नहीं कि इन पर पैसों की कमी है यह पचास सो रुपए की चपल नहीं ले सकते बस ताकी यह इनका ट्रेडिशन चलता रहे अप्वाइडिंग तू और इनको नंगे पैर देखते हैं उन्हें पिटी का मतलब है दया आ जाती है और हम लोग इने कुछ पैसे दे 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 तो रुपए दे दिये पांच रुपए चलिया रख ले चल कोई बात अपनी है और something to eat कुछ खाने के लिए दे देते हैं ठीक है question number three इस साहिब happy working at the tea stall explained चिल्दन अगर आपनी इस story पड़ी होगी तो साहिब पहले garbage बीनता था उसके बाद वो tea stall पे काम करने लग जाता है तो question यह पूछ रहा है क्या वो tea stall पे काम करके खुश है या नहीं तो पहले जब वो garbage बीनता था तो वो अपनी मर्जी का मालिक था वही अभी काम करना नहीं करना आज जाऊँगा आज नहीं जाऊँगा लेकिन tea stall पे अब वो एक knocker बन गया है तो क्या वो खुश है नहीं उसकी आजादी जो है अब वो पूरी तरह से छिंच चुकी है तो answer लिखेंगे no, sahib is not happy working at the tea stall, sahib tea stall पे काम करके खुश नहीं है he has lost his freedom, उसने अपनी freedom हो दी है earlier even though he was a rag picker, he was the master of his own will हाला कि कोई पहले कोई बड़ा business व्यापारी कोई ऐसा नहीं था लेकिन कम से कम अपनी मर्जी का मालिक तो था but now he works under the instruction of tea shop owner और अब तो वो अपने मालिक के अंडर में काम करता जो भी मालिक कहेगा चाहे देयाओ, है ना बरतन साफ कर दो next question है, what makes the city of Firozabad famous ऐसी क्या वज़य है जो Firozabad को famous बनाती है चितन Firozabad famous है चूडियों के लिए, glass work के लिए so answer है, the city of Firozabad is famous for its bangles, चूडियों के लिए famous है it is the center of India's glass blowing industry, glass blowing industry मतलब जहाँ पर कांच का काम होता है कांच के सारे products तयार किये जाते है next question देखिए, mention the hazards of working in the glass bangles industry जो लोग glass bangles industry में काम करते हैं, विचारे worker उनको hazards का मतलब है, उनको लिए क्या-क्या खत्रे होते हैं ठीक है, dangers क्या है, सबसे पहले तो children मैं बता दूँ ये लोग गरम भट्टियों में काम करते हैं, ठीक है अब आप ये सोचो, गरमियों में यार हमें already कितनी गरमी लगती है 40 degree Celsius temperature चला जाता है, चला जाता है कि नहीं हम लोग इसी चलाते हैं और ये विचारे गरम भट्टियों के पास काम करते हैं दूसरा, आप यहाँ देखो मैंने images के थिरू दिखाए हाथ में काच वगएरा लग सकता है, पूरे हाथ वगएरा खराब हो जाते हैं तीसरा, ग्लास की जो dust होती है, चोटे चोटे पार्टिकल्स वो आँखों में चले जाते हैं और इनकी आँखे खराब हो जाती है तो यही बात हमें लिखनी है, नमबर वन, workers have to work near glass furnace, furnace का मतलब होता है, चिल्डरन भट्टी यह जो दिखाई दे नहीं, गरम गरम भट्टियां ठीक है, the workers lose their eyesight और इनकी eyesight चली जाती है, due to high temperature, क्योंकि इन्हें बहुत time हो जाता है, high temperature पर काम करते-करते dust of glass polishing also cause severe damage to their eyes, यह जो dust है, देख रहो, यह जो, कांच की जो dust है, इसकी जो polish होती है, dust of glass polishing, यह भी इनकी आँखों को बहुत जादा नुकसान पहुंचाती है, तो यह सारे खत्रे होते है, glass industry में, how is Mukesh's attitude to his situation different from one of his family, अगर आपने चिल्डरन यह story पढ़ी है, तो आपको पता होगा, यह कहानी है, Mukesh की, ठीक है, दो कहानिया, एक साहिब और एक Mukesh, Mukesh और उसकी family bangles industry में काम करती है, लेकिन Mukesh अपने परिवार के ओलेट वो एक garage mechanic बनना चाहता है, motor mechanic, motor mechanic कोन होते हैं, जो car, bike वगरा को ठीक करते हैं, तो इसलिए उसका attitude अलग है, इसी बात को हम लिख करेंगे, everyone in Mukesh family works in bangles making industry, हर कोई किस में काम करता है, bangles making, चूडी बनाने का business करता है, they have been doing this for generation, और पीडी तर बीडी, मतलब उनके बाग दाता है भी यह काम कर रहे थे, उससे पहले भी यही काम चला रहा है, उनके घर परिवार में, but Mukesh has different attitude in this manner, question यह पूछ रहा है कि, जो Muk Mukesh का attitude अलग इसलिए है, instead of working in glass industry, मतलब कांच industry में काम करने के बजाए, instead का मतलब होता है, he wants to become a motor mechanic, क्योंकि वो एक motor mechanic बनना चाहता है, इसलिए जो उसका attitude है, वो अपने परिवार के लोगों से अलग है, अब हम करेंगे understanding the text, what could be some of the reasons for the migration of people from villages to city, क्या ऐसे reasons हैं, जो लोग गाओं से शहरों की तरफ migrate करते हैं, तो देखो, पूरा answer मैंने question मैंसी निकाला है, some of the reasons, some of the reasons for the migration of people from villages to cities are, क्या-क्या है reason, better livelihood, अब चिल्टन हर कोई गाओं में आपने ज्यादा तर देखा, उका farmer है, farmer है, हर कोई खेती बाड उनको job मिल जाती है, उसके लिए आ जाते है, जब उनको job मिल जाती है, तो फिर वो सुचते हैं कि हमारे बच्चों को अच्छी education मिले, उसके लिए आ जाते है, better education के लिए, शहरों में हर जगे जाने के लिए अच्छी सड़के है, अच्छी bus, facility, transport बढ़िया है, कोई भी बी इग्मारी बगरा के लिए अच्छे इलाज है, तो इन सब चीजों की वज़ए से लोग गाहों से शहरों में आ जाते हैं, चिल्टन आप मुझे टेलीग्राम पर जोइन कर लो, जो टेलीग्राम का लिंक है, वो मैंने description में दिया हुआ है, आपको हमारे सारे updates आपके phone पर मि निभाया नहीं जाता, why do you think this happens in the incidents, narrator in the text, और आपको क्यों लगता है कि इस story में ऐसा क्यों हुआ है, कहां पर हुआ है, तो दो question है, तो सबसे पहले तो पूरा answer मैंने question से उठा, yes I agree, मैं agree करता हूँ, that promises made to the poor children are rarely cared, बहुत ही कम ऐसा होता कि उन जो हमने वादे कि उनको निभ to make the children happy, इसलिए होता है, क्योंकि इस तरह के promises को कोई seriously तो लेता नहीं है, और बस बच्चे को उस टाइम पर खुश करने के लिए कह देता है, तुम चिंता मत को बेटा, अब से तुम्हें ये नहीं करना पड़ा है, अब तो इस तरह के वादे कर देता है, अब इसमें एक औ अथर हैं, जो narrator है, वो साहिब से वादा कर देती है, कि वो जल्दी ही एक स्कूल खोलेंगी, जिसमें साहिब पढ़ सकता है, but after some days, when साहिब आस्क हर, if her school is ready, जब कुछ दिनों बाद साहिब उन से पूछता कि मैडम, आपका स्कूल ready होगा, आपने कहीती है, आपने वादा क सर दिया था, और बच्चा उस बाद को दिल पे ले गया, next, what forces conspire to keep workers in Bengal industry of Frosabad in poverty, children, इस question में ये पूछ रहा है, कि जो बिचारे गरीब workers है, वो क्या है ऐसा Frosabad industry में, कि वो गरीबी भी ही अपना जीवन बिता रहे है, children, आपने एक लाइन सुनी होगी, गरीब और गरीब ह होता जा रहा, अमीर और अमीर होता जा रहा, उसका reason हमें बताना है, यहाँ पे, there are many forces, जो मैंने line red में लिखी है, मैंने पूरी copy से, there are, there are लिखके many forces conspired to keep the, ऐसी कई ताकते हैं, जो इन लोगों को गरीबी में ही जीने के लिए मजबूर कर देती हैं, वो ताकतें क्या है, these include the money lenders, money lenders कौन होते हैं, जो पैसा उधार देते हैं high interest पे, middle man, बीच में जो broker वगरा होते हैं, police वाले होते हैं, politicians होते हैं, अब होता क्या है, कि भाई कोई चीज बनाई तो बिचारे इन्होंने, है न, इन्होंने मेहनत करके बनाई, फिर बीच में कोई middle man उसने अपना profit खाया, politician ने अपना profit खाया, money lender ने अपना profit खाया, तो इन लोगों को जो बिलकुल basic से काम कर रहे हैं, इनको कुछ नहीं मिलता, और ये गरीब के गरीब रह जाते हैं, together they impose a heavy burden on the workers of Bengal industry, और ये सब लोग ताकते मिलके, जो गरीब लोग हैं, उनको इतना दबा देते हैं, कि व मुकेस अपने सपने को साकार कैसे कर सकता है, तो children मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको एक question कर आया, तो बिलकुल मैंने वही लाइन copy paste कर दियां, देख लो, everyone in a Mookkes family works in Bengal making industry, हर कोई Bengal making industry में काम करता है, they have been doing this for generation, वो generation से यही वाला काम कर रहे है, पर मुकेस का attitude अलग है, वो glass industry में काम करने के बजा है, ठीक है, तो हमने वही वाली line पहले तो बहुत copy paste करती है, अब यह पूछ रहा है कि वो अपना सपना कैसे पूरा कर सकता है, he can realize his dream by joining a garage and learn the job of repairing cars, अब भी अगर वो अपना सपना उसे पूरा करना है, तो उसे garage join करनी पड़ेगी, वहाँ पे का पड़ेगा कि कारों को कैसे ठीक किया जाता है, उनको चलाया कैसे जाता है, लेकिन there are many challenges, बहुत सारे challenges है, बहुत सारी problem है, सबसे पहली दिक्कत है, पैसा नहीं है उन दोगों के पास, he will have to earn some money himself, पहले उसे कुछ पैसा खुद से कमाना होगा, the garage is very long way from his home, उसका घर यहाँ और garage बहुत दूर है, तो यहाँ से यहाँ तक महुचने के लिए भी तो कराया भाड़ा लगेगा, he will have to cover twice every day anyhow, और उसे दो बार, एक बार जाना और एक बार आना, तो दो बार जाना पड़ेगा, चाहे वो पैदल जाए, ठीक है, कैसे भी जाए, लेकिन अगर उसे अपना स जाकार करना है, तो पहले तो उसे कुछ पैसे कमा के दिखाने होंगे, तब वो अपने घरवालों को राजी करेगा, कि भईया, मैं ये वाला काम करना चाहता हूं, इस काम में patience लगेगा, hard work लगेगा, और उसकी जो determination है, will help him to realize his dream, और इस तरह से वो अपना सबना फूरा कर स सकता है, next question है, mention the hazards of working in the glass industry, बेंगल, चलन ये question मैंने आपको already उपर करा दिया है, तो वहीं से आप copy paste कर सकते हो, चीक है, क्या-क्या दिक्कते आती है, क्या-क्या खत्रे है, last question करेंगे, why should child labor be eliminated and how, जो child labor है, उसको खतम क्यों कर देना चाहिए, और कैसे, सबसे पहले, child labor should be eliminated because it does not let them live their child, वहीं एक बच्चा याद, जो खेलने के लिए बना है, जिसका बच्चपन बीतना चाहिए, पढ़ाई करते मक्त, वह बिचारा एक चाय की stall पर काम कर रहा है, क्या ये अच्छी बात नहीं, the age when they are supposed to read, play, enjoy, goes in working for a little money, ठीक है, जो जो age उनकी बीतनी चाहिए, पढ money लग लेना, ठीक है, child labor can be eliminated only through the serious efforts on the part of government agencies, child labor को अगर हटाना है, तो government को कुछ और ज्यादा serious steps लेने होंगे, एंजियो को काम करना होगा, cooperative societies को काम करना होगा, political leaders को कुछ serious efforts करने होंगे, mere passing of law will not help, ये नहीं है, खाली भईया, law pass कर दिया, कहां भईया, कोई काम नहीं कर रहा है, इस सो कुछ नहीं होगा, laws should be enacted faithfully, laws मतलब पूरी नयम के साथ पालन होना चाहिए, अगर कोई उसका जिनको child labor में लगाए जा रहा है, उनको proper education दे, government, कपड़े दे, pocket money दे, their feelings, thoughts and emotions should be respected, और कहीं ना कहीं हमें उनका respect करना चाहिए, कि कैसे भी ये बच्चे develop करें, और कल को इंडिया का नाम रोशन करें, last question का answer मैं देखूंगा, कितने बच्चे मुझे right answer दे सकते हैं, who was sahib, इसका answer आप मुझे दोगे comment section में, sahib एक शौकी पर था, एक servant था, या वो ragpicker कूड़ा भी वाला था, या all, तो आप अपना answer दे सकते हो, A, B, C, या D, I hope मेरी ये छोटी सी explanation आपको बहुत अच्छी लगी होगी, please वीडियो को like कर देना, channel को subscribe कर देना, मिलते हैं अगले वी मिलते हम झा बहाँ झाला, था लाम झाला, या वीड़ा मिलते हो, A, B, C, वीछ वीवैं वेज़ा ओंजे, एक बहाँ जGUा कर दोगया हो, A, B, C, या वीज़ा था continuing, हमिह पुआना, पदे लग्गा जे वीदार आपको, या दिनापकते हो, या देना, फस्र साफं़ा बिया क